नमस्कार दोस्तो भाईयो भेनो आप सभी लोगों के लिए काफी खास वीडियो ये लाया गया है खास कर इंडिया के लोगों के लिए इस्पेशली ये वीडियो लाया गया है आपको बता दू दोस्तो आप सभी लोगों का सबसे पहले स्वागत है सभी भाईयों का और भेनो का एवं अपने प्री सभी लोग का स्वागत है इस वीडियो में पूरे विश्वे वरसे जो भी लोग इस वीडियो में आए हैं सुनने देखने जानने कि क्या कुछ हम इस वीडियो में बात करेंगे तो दोस्तों आप सभी को बता दू इस समय इंडिया देश के विहार एक्जाम की डेट आ रखी है जिसके लिए मैंने स्केडियो वीडियो कर दिया था कि भाई आप लोगा इस दिन एक्जाम होगा बिहार इस्टेट में सेंटर पर जाकर एक्जाम दे आना यह रिक्रूट्मेंट आप लोग के बिहार इस्टेट में टीचर्स की है बेसिकली यहा आरे वो लोग है जो बियार के स्कूल में जाएंगे और टीचर के तोर पर पढ़ाएंगे ना की सिर्फ पहली से पांच भी क्लास को एक से पांच एक छे से आठ और नौ से बारा यानी करीब करीब एक से बारा के जितनी क्लासिस हैं सारी क्लासिस में जाकर ये स्कूल के टीच आपका admit card से जुड़ाओ एक update एक notice आप कहलो वो आ चुका है कि भाई admit card कफसे download कर सकते हैं admit card पर क्या क्या instruction होंगे और वो ही सारी चीज़े कि exam से जुड़ेवे admit card के बारे में कि भाई कैसे download होगा क्या कुछ चीज़े admit card पर होंगी क्या कुछ चीज़े आप center पर ले जा सकते है क्या नहीं ले जा सकते exam से जुड़ेवे point इस exam को देने के लिए जो centers के जुड़ेवे रहेंगे कि भाई center पर जाके क्या क्या करना है वो सारी चीज़े आ चुकी है आप सभी बिहार वालों के लिए ही नहीं खास है बलकि यह सिर्फ बिहार के लिए ही खास नहीं यह पू उनके आसपा से यहां vacancy नहीं बिल रही है उन्होंने देखा UP state में उनकी teacher recruitment नहीं आ रही है और कहीं जगा पर नहीं आ रही है तो उन्होंने डिरेक्ट बिहार के लिए form डाले है तो मैं आपको साब बता दू कि भाई आप लोगों का जो exam है ना उसके लिए admit card से जुड़ा रहा है तो वो public बाकी लोग को public को service दे रहा है तो इसलिए teaching post जो है वो BPSC में आता है तो आपको बता दू आपका जो exam है वो 15 तारिक से शुरू है 15 और 16 में तो जल्दी से जल्दी जाकर admit card से जुड़ा हूँ आप पहले notice समझ ले पर सो साथ तारिक से admit card download कर सकते हैं यह notice जो है BPSC ने खुद दिया है website पर तो मैं आपके साथ clear कर रहा हूँ तो ध्यान से सुन ले और इस admit card को जल्द से जल download कर लेना जैसे ही आ जाता है क्योंकि आपके पास समय कम है वन वीक कही समय है आप लोग शेयर जरूर करना लोगों तक पहुचाना समझ आए तो like comment share तो कर आया जाएगा ठीक है अभी आप इतना समझ यह कि आप लोगों के लिए इस्टेट बिहार में जो teacher recruitment होएगा उसके लिए आप लोगों का जो है admit card से जुड़ाव update है जो मैं आपके साथ बता रहा हूं क्या कुछ इस notice में आया है यह आज ही के date में आया है मैंने notice provide करा है अब इंडिया में किसी भी जगा से हो आप लोग इस exam को दे सकते हो लेकिन अब नहीं अब एक नया form दुबारा आएगा तीन महीने बाद जुलाई में तो उसके लिए form डाल देना आपने अगर जुलाई वाला form डाल दिया ठीक है तो आप लोगों को confirmed वहाँ पर भी एक ला आपके दे form भी बता दिया था वरके इस वीडियो में हम इसके लिए exam का admit card से जुड़ावा बात बात को जान रहे है ठीक है तो सबसे बहले आपके सामने screen पर है BPSC का website आपको दिखेंगे आपर 2 से 4 notice आज के date में आप लोगों को देख जाएंगे जिसमें इन्होंने कुछ कुछ बाते बताई है जिसमें इन्होंने बोला है कुछ recruitment के exam से जुड़ी इन्होंने answer sheet के बारे में कुछ बताया है किसी में question paper बता रहे है कुछ exam के बारे है और किसी notice में इन्होंने ये बोला है कि हम जो है TRE 3 का जो exam है उसके admit card से जुड़ावा है यही वाला admit card का जो update है आपके साथ discuss हो रहा है इसके अलावा आप लोग की दो recruitment भी एक साथ आज out करी गई है वो आप यहां से देख सकते हैं ठीक है दो recruitment और out हुई है आज ही बिहार इस्टेट मों आप यहां से देख सकते हैं जिसके अंदर vice principal का post है और director कम state fire officer का post है तो इसको check कर लेना अगर इस total vacancy थी वह 87,000 प्लस थी और actual number of vacancy भी मैंने बापको बता दिया था कि वही पूरे state बिहार में किस-किस जिले बचाये चाये अररया हो दरबंगा हो चंपारण हो इस्ट वह आपका पूर्वी चंपारण हो ठीक है जो भी आपके दो तरह से चंपारण है state बिहार में वह तो जो आप लोग की समस्तिपुर यह सारी जगाए कहा है बिहार इस्टेट में तो मैंने आपको सारी चीज़े किलियर करी थी वही किस जगा पे कितनी vacancy आई है जिलो के हिसाब से भी नहीं बलकि मैंने उसमें वर्क वाइस भी बता दी थी वही इस रिकूट्मेंट में इतनी vac इसके पहले दो करा दी अब यह चौथा इसका अगला हो जाएगा जो कि तीन महीने बाद जुलाई के करीब हो जाएगा ठीक है जुलाई में महीने में हो जाएगा 24 के अंदर ही ठीक है तो आप लोग रेडी रह सकते हैं और प्रपरेशन कर ले भाई टीरी फोर में भी जाएगा एक्जाम की प्रपरेशन बहुत असान है एक से दो दिन में भी आप खसम कर सकते हैं इतना असान से लिए बस है इनके एक्जाम का बिलकुल ठीक है चलिए हम आगे बढ़रें इस नोटिस को आपको बताऊंगा सबसे पहला वेकेंसी समझें जो आपकी एक्च्वल वेकेंसी है वो 87,774 है यह टोटल लोग की रिक्रूटमेंट इतनी होनी है अब देखिए मैं आपको बता दू आपको टीयारी 4 में वन लैक वेकेंसी तो देखने को मिलेंगी यह अलग सेपरेट है इसके लावा जो इस वाले रिक्रूटमेंट में खाली बचेंगी वो भी डाली जाएंगे तो करीब करीब आप पान सकते हो यह नया रिक्रूटमेंट होगा 1,10,000 प्लस ही जाएगा क्योंकि इस रिक्रूटमेंट में भी आपका 5,000 ऐसे लोग निकली आएंगे जो लोग इस वेकेंसी के लिए एबल ही नहीं पाए जाएंगे चाहें वो पढ़ाई पाइट है कॉलिज से जाके 3 साल डिग्री कराया यह सब कराया बस उसको करना है क्या है इस एक्जाम को निकाला है एक्जाम के बाद वो तुर्ण अपने डॉक्यूमेंट को वेरिफाय करा के जॉइनिंग ले तो कितना असान प्रोसेस है इस रिक्रूटमेंट में आप वो को भरना चाहिए था इस फर्म को क्योंकि अब कोई वो ऐसा है नहीं इसके लिए टी आरी फोर आएगा तीन महीने बाद ठीक है मैं उनसे कहा रहा हूं जो खासकर जॉब ही करना चाहरे है अला कि जॉब जरूरी नहीं है कि जॉब ही करी जाए ठीक है कुछ लोग ऐसे भ कुरे दुनिया की कड़िस चाहिए दोस्तों की जौब आज का जौब आज ही सुदार सकती है कल नहीं सुदार सकती है ठीक है भाई फिर भी अगर आप जादा मजबूर हो बेरोजगारी है तो आप इन वेकेंस यो ले सकते हो वेकेंस की संक्या सही है मैंने का भाई ये एक opportunity है उन लोगों के लिए जिनके लिए आती है छूटनी तो चाहिए नहीं specially लोगों के लिए तो मैंने बता दिया है आप लोगों को आला कि अब नए वाले का form तीन महीने बाद आप लोग डाल सकते हो ठीक है तो यह पहले ही वेकेंसी दियें किस एरिया में किस टीचर की कितनी जरुवत है सारी आप यहां से देख साकते हो ठीक है 6-8 वालों का और 1-2-3-4-5 किलास वालों का भी एकजाम इसी दिन हो जाएगा मतलब कहीं नगी 1-8 कलास के सारे टीचर जो है रिकूट्मेंट वाला एकजाम उनका इस दिन हो जाएगा मतलब 6-8 के लिए तो सभी फिरी हो जाएंग इसी दिन अलाकि जो 16 तरीक को exam होना है आप लोगों का 15 को तो 2 shift लगनी है 16 को 1 shift होगी जिसमें 9 और 10 वालों का exam होगा सिर्फ और सिर्फ बाकी होगा नहीं होगा आपका 9-10 का आगया 1-8 का आगया 11-12 का बताओ तो 11-12 का exam जो आप लोगों का होना है हर subject का और 9-10 के लिए आपका computer science और 15 सारे subject का तो यह सब आप लोगों का जो है जल्दी आ जाएगा तो मैं आपको बता दूँ आपका 11-12 और 6-10 के लिए computer science CS के लिए और music और art के लिए जो subject का exam होगा वो कही ना कहीं आप मान सकते हो कि इसका exam 20 March के बाद आपको देखने को मिल जाएगा मंदो कहीं ना कहीं 20 March क के बाद आपने इस exam को मान सकते हो ठीक है 20 March के बाद आपका यह exam होगा और जैसे यहापर 16 March लिखाया ना तो इसका मंदब यह है कि यह इनका exam खतम होगा एक-दो दिन बीच में देंगे तो कहीं ना कहीं 20 के बाद आपका इस exam को करा लेंगे तो मैंने आपको यह बता दिया अब मैं दिखाता हूँ admit card का notice जो आज आया है इसमें देखी क्या कह रहे है यह कह रहे है कि आप लोग को जो आप लोग की recruitment होगी teachers की उसके लिए लोग कह रहे है कि आपका जो 15 तारिक को 2 shift में exam और 16 में 1 shift में exam जो होगा वो राज्य के आप लोग जानते हो कि बिहार state में क लोग के नाम दिख जाएंगे एक बार हम यहां आ जाते हैं यहां तो subjects के नाम है इन्होंने district wise vacancy अभी आप लोग का शायद आया नहीं है इसके अंदर नहीं मैंने इसको cover कर दिया district wise भी आप लोग आ चुका यह तो इन्होंने वो बता है कि भाई कि subject की कितनी vacancy है वो इन्ह कि यह 26 ऐसे जिले हैं बिहार state में जिसके अंदर इसके center देखने को मिलेंगे जिलों में अवस्थित परिक्षा केंद्रों में आयोजीत की जाएंगे मतलब कह रहे है कि भाई पूरे state बिहार में 26 district के अंदर हम आपका exam करा देंगे यह आप यहां पर याद रखना exam का pattern क्या है mode क्या है मैंने आपको पहले किलियर कर रखा था तो वह आप समझ सकते हैं ठीक है अभी मैं आपको बता दूब आपको पहले से पताए कि मैं 15 को कौन सा exam होना है पहले shift में दूसरी shift में सब पहले जैसा ही schedule है इसमें कुछ बदला नहीं है आप देख सकते उसको compare कर सकते है आप लोग यहां से इसको compare करेंगे दौनों में तो आप देख सकते हो दौनों इस लेवस दौनों ही आप लोग का जो schedule हो सेव है कुछ इसमें बदला नहीं है अब बदली है तो एक ही चीज़ बदली है कि admit card कव आएगा तो इन्होंने बोला है सात तारीक से यानि कि परसो क साइज मतलब पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ 15-25 के भी अपने डैश्बॉर्ड में login के उपरांद upload करेंगे एवं यदि किसी अभ्यरती के online आवेदन में नाम पिता का नाम और इसके लाबा माता का नाम में त्रोटी है तो प्रश्न पत्र डाउनलोड करने से पूर फो डाउनलोड किये गए Admit Card में अभ्यरती को आवंतित परिक्षा केंदर के रूप में दर्ज होगा मतलब क्या करें जो आव एक्जाम सेंटर का यह सेंटर का ब्रूप में दर्ज होगा जिसमें केंदर यानि का सेंटर कोड है एवं जीला का नाम अंकित रहेगा मतलब कि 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 किस जगा पर आपका एक्जान है ना तो उस district का नाम होगा और उस district का जो center है उसका code होगा अब यह सभी अभ्यर्ति प्रति प्रति पाली हर shift wise प्रवेश्पत डाउनलोड करेंगे मतलब admit card जो है कि एक अतिरिक्त प्रति अपने साथ परिक्षा स्केंद्र ले जाना हस्ताक्षर कर उन्हें सुपूर्द कराना सुनिश्चीत करेंगे मतलब कि आप लोग exam देने आयो तो वहां पर एक register होगा वहां पर sign कर देना जिसे प्रूफ हो जाए कि आप exam देने पहुंच गए हो परिक्षा केंद्र code के संबंद में विष्ट्रित जानकारी दिनाक 12 मार दोजार चौबिस से उपलब्द कराई जाएगी परिक्षा केंद्र code के संबंद में विष्टित ठीक है मतलब डिटेल्ड एड्मिट कार 12 तारिक से अपलोड होगा आप लोगा कराई जाएगी और दिनाक 14 मतलब कि जो आप लोगा 14 मार्च होगा तक प्रवेश्पत्र आनुमती दी जाएगी अर्थात कि एक घंटा पूर आपका जो गेट है जसिस ब्लुडिंग मने जाकर जिस स्कूल या पॉलज में जाकर जहां पर ब tässä होना है ऊसीांटर में आपका जहां पर भी सेंटर है वहाँ पर आप लोग्ने पहले एकशाम अंडर चाले-जाना हो या अगर आप लोग एक गंटे पहले अंदर नहीं जा पा रहे हो तो आप लोग गलती कर रहे हो क्योंकि वह गेट बंद कर देंगे आपको अंदर नहीं बटाएंगे परिक्षा अवदी की समापती के पश्चात जैसे एक्जाम कतम हो जाए यूज जो OMR answer sheet को seal बंद कराने के उस sheet को वहाँ पर submit करने के बाद ही आप center छोड़ोगे यह नहीं है कि sheet वहाँ पर ऐसी dex पर रखके चल दिये नहीं जब तक आपसे वह collect ना हो जाए जो exam hall में teacher है उसको आप लोग ने जब तक sheet नहीं दी तब तक आप वहाँ से नहीं जाओगे उस teacher को जो भी exam hall में होगा उस classroom में होगा उस room में होगा उसको पहले वो sheet दे दो और उसके बाद ही उसको जब आप actual में दे दो उस teacher को sheet को उसके बाद ही center छोड़ना है यह नहीं कि पहले छोड़ दिया ऐसी dex पर sheet रख दी और चल दिये ऐसा ना करें ठीक है OMR sheet पहले उसको दे उस teacher को दे उसके बाद ही center से जाए इस तरीके का process चलेगा तो मैं आपको बतायता हूँ इस notice में क्या है इस notice में यहीं लिखा है कि भाई आप लोग का 15 को और 16 को 15 को सुबह और दुफैर में और 16 में सिर्फ दुफैर दुफैर में 12 से 32 के बीच exam हो जान हो candidate को gate के अंदर नहीं लिया जाएगा यह इन्होंने कहा है हो सकता है कभी कुछ center पर लोग ले लेते हैं अंदर कुछ मजबूरी देखते हुए कि भाई अभी तो चलो एक गंटा है ले लेते हैं कोई हमें देख नहीं रहा है ऐसा कर लेते हैं center पर काफी लोग लेकिन अब गंटा नहीं बलकि एक गंटा 30 मिनट पहले पहुंच चुके होंगे हाला कि एक गंटे पहले gate बंद होना है तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखेंगे तो इसी यह एक तरीके से यह समझ यह कि भाई 9-30 exam है तो 38 gate बंद 2-30 exam सुरू है तो आप लोग का 31 gate बंद और वहीं पूरा detailed admit card नहीं होगा क्यूंकि उस admit card पर क्यूंकि actual admit card detailed वाला आप लोग 12 और 13 और 14 मार्च में ही download कर पाऊगे ठीक है याद रखे download admit card करने से पहले आप लोग को सबसे पहले करना क्या है अपने form पर login करना है BPSC के website से जाके उसके बाद आप लोग को 25 kv max to max 25 kv का अपना जो है फोटो फोटोग्राफ होगा अपना खुद का फोटो होगा उसको जो है अपने उसको upload करना पड़ेगा ठीक है उसके बाद ही देखे वो ही सब लिखा है कि आप वो passport size photograph अपने dashboard में login के उपरांद पहले आप login करेंगे form पर उसके 25 kv का photograph अपना upload करेंगे और upload करने के पाद यदि आप लोग के खुद के नाम में father name में mother name में जैसे आप लोग ने form भराता भी इस recruitment के एक्जाम के लिए तब आपने माल लीजी अपने father mother के name में अपने नाम में गलतियां कर दी थी या हो गई थी तो ऐसे में आप लोग अब इसमें को सुदार सकते हो admit card से पहले जैसे ही login करोगे अपना photo upload कर देना photo upload करने के बाद अपने नाम और father name और mother name में जो सही नाम है सही spelling के साथ डाल देना उसको ठीक है तो वो आपका वही नाम accept होगा जो आप लोग अब डाल होगे ठीक है photograph upload करते हुए अपना जो है अपना नाम पिता का नाम सबको सही सही डाल देना है इस बार अगर गलती भी हुई थी तो सही सही डालना है और उसके बाद आप लोग प्रवेश पत्र admit card download कर सकते हो जो आप लोग admit card download करो तो उस पर आप लोग का exam center का code लिखा होगा इसके ठीक है पूरा center का नाम अभी भी नहीं होगा center का नाम तो दो दिन बाद ही मिलेगा यह चीज भी लिखी है सब यह अभ्यरति को क्या करना है अपना admit card जो है एक उसका जो है आप लोग को उसकी एक copy एक original copy आपको लेकर जाना है चाहे उसका photo copy low या फिर colorful low उसका मसलब नहीं ह बेसिकली आपको admit card का एक copy लेकर जाना है प्रती अपने साथ जो है परिक्षा के यानि exam center पर लेकर जाना है एवं जो आपका और इसके साथ साथ आप जैसी center पर जाओगे admit card को लेकर वहाँ पर center पर आपको register में कहेंगे कि भाई अपने नाम के आगे sign कर दो तो वहाँ पर दोनना है उसके आगे sign करना है जिसे कि यह पता लगे कि यह candidate exam को देने आया है तो इतना करना होगा इसके अलावा अब याद रखेंगे जो admit card आप लोग 7 तारीक से 12 तारीक के बीच में जो download करोगे जो 6 दिन के अंदर यह download करोगे यह आपका center code इसमें दिखेगा जिला दि सेंद्र code के संबंद में विश्तित जानकारी कि भाई center code तो हमें पसा लग गया अब actual में center code के हिसाब से कौन सा center है यह है किदर तो वो आप लोग को actual पूरा address 12 तारीक को दिखने वाला है 12 से 14 के बीच में ठीक है तो मतलब mail यही हो गया कि भाई यह तो आप लोग को 12 से 14 को कोई actual admit card download करके देंगे हाला कि साथ तारीक से लेकर जो बाकी पांच दिन है उसके लिए सिर्फ आप लोग अपने जो admit card को download करोगे वो सिर्फ आप लोग का एक तरीके से समझे कि आधा अधूरा admit card होगा जिसमें आप अपना center code देख पा रहे हो किस जगा exam है उसका जिला द देना है ठीक है समझ आगया होगा admit card के सारा process एक चीद यह भी लिखिए कि center पर एक गंटा पहले ही पहुंच जाए exam सुरू होने से पहले और sheet को सही से जमा करें उसके बाद ही जो है अपना center से भार आए ठीक है तो यह exam controller BPSC के द्वारा यहाँ पर sign है और यह आप लोग का unnotice आगया है admit card से जुडावा तो मैंने आपके साथ cover कर दिया है कोई doubt फिर भी रह जाए तो comment में बता देना और इस जनकारी को ना कि सिर्फ इंडिया भर में पूरे विश्व भर में share करना जहां तक भी आप share कर सको like करे comment करे और कोई doubt हो तो वह भी बताए और subscribe तो जरूर करे मैं आप से मिल रहा हूँ जल्दी तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद